क्या ये इतना बड़ा multiyear breakout नहीं दे रहा है 2007 से 2023, मतलब 16 साल का breakout. और आगे मुझे बताने की ज़रूरत है क्योंकि ये breakout अकेला नहीं आया है, आरएसआई के 70 के ऊपर आया है। और मैं तो ये ट्रेड छोड़ू ना, ओपन लो के साथ में है ऑलमोस्ट। जब ऐसे trending trades मिल जाते हैं फ्रेंड्स, तो निकलने की जल्दी किस बात की है। नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ jyoti budhia. आज का एक टॉपिक है कि trending trades कैसे निकालना, और अगर मुझे वो बॉटम पे मिल जाए, this is more practical for those who are for long term. और लॉन्ग टर्म trades में हम बाय करके रख सकते हैं और फिर उसे रेगुलरली ट्रेड भी कर सकते हैं। क्या हम ये दोनों चीज़ मिक्स कर सकते हैं? जैसे मैं इसमें तीन टाइम फ्रेम यूज़ करूँगी, मंथली, वीकली और daily. Monthly for long term, weekly for medium term and daily for short term. Okay, अब इसमें हम क्या करते हैं कि मंथ के अंदर जब पैनिक आ जाता है या कभी भी आज के टाइम पे भी जब पैनिक आता है, तो कुछ stocks ऐसे होते हैं जो मल्टी ईयर सपोर्ट पे रहते हैं। Multi year support, multi year breakouts तो बहुत लोगों ने सुना होगा। Multi year breakouts means more than 2 years, 3 years का रेजिस्टेंस breakout करके भागना। जितना लंबा रेजिस्टेंस breakout करके भागा है उतना ही उसमें स्पीड आएगी और वो ऊपर जाने की तैयारी कर लेगा। वैसे ही जब भी वो मल्टी ईयर सपोर्ट के पास में आता है तो वहाँ पे प्राइस रुक जाती है। वहाँ पे दो चीज़ हो सकती है, अगर मल्टी ईयर सपोर्ट ब्रेकडाउन करे तो बहुत ही ख़राब सिचुएशन हो सकती है, और अगर मल्टी ईयर सपोर्ट से घूम जाए तो बॉटम बाइंग जिसको कहते हैं ना, उससे अच्छा कुछ होता नहीं है। फ्रेंड्स, आज के सेशन में ये भी मज़ा आता है कि हम इन्वेस्टमेंट के लिए शेयर ले सकते हैं और फिर उन्हीं में प्रॉफिट्स भी बुक कर सकते हैं, trading भी कर सकते हैं और शेयर्स को फ्री भी कर सकते हैं और एडिंग ऑन कर सकते हैं शेयर को। आइडिया अच्छा है ना? तो ऐसे वाले trades हम कैसे ढूंढें? पहले मैं आपको जो पुराने में कुछ trades थे मेरे वो बताऊंगी। बहुत थे लेकिन सब तो नहीं ले सकते ना, जो अच्छा लगा ले लिया। और फ्रेंड्स, इसका स्ट्राइक रेट अगर 60% आता है बहुत अच्छा है, बिकॉज 60% में हमें बहुत कुछ मिल जाएगा। 40% अगर हम मानते हैं स्टॉप लॉस हिट हो गया और 20% के शेयर्स जो है वो स्टॉप लॉस को कवर करने में लग जाते हैं, 10% में बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं आता है, लेकिन जो बाकी के बचे हुए हैं वो जो जैकपॉट देते हैं फ्रेंड्स, बहुत बार तो डबल ट्रिपल तो छोड़ ही दो, मल्टीपल हो जाते हैं, फाइव एक्स टेन एक्स कुछ भी हो जाते हैं, एंड इट इज़ अनबिलीवेबल। हम ये चीज़ सिर्फ इसमें सुनते हैं, व्हाट्सएप में देखते हैं कि जिसके पास ये वाला शेयर तब का लिया होता है उसका आज इतने हज़ार करोड़ हो गया, ये वो। और ऐसे भी सुनते हैं कि जिसके पास इतने वाले शेयर थे करोड़ों के वो ज़ीरो हो गए। चलिए ज़ीरो हो गए वो तो आपने स्टॉप लॉस में निकाल देना चाहिए था, नहीं निकाला, रखा हुआ है तो कांट हेल्प इट, बिकॉज मैं हर सेशन में यही बोलती हूँ स्टॉप लॉस के बिना ट्रेड ना किया जाए। और जैसे जैसे प्रॉफिट है तो पार्ट प्रॉफिट बुक करके फ्री के शेयर्स घर पे रखो, तो कैपिटल कभी भी आपकी ख़राब नहीं होगी। तो ऐसे ही जब मल्टीबैगर स्टॉक भी मिलते हैं तो हम अच्छा खासा काम कर सकते हैं उसमें। तो मैं थोड़ा सा एक बैक टेस्ट करवाती हूँ। ये एक स्टॉक है, उस स्टॉक के अंदर सबसे पहला जो मेरा रहता है वो है मल्टी ईयर सपोर्ट। ये जो बॉटम रहेगी इस पे मैं हॉरिजॉन्टल लाइन बनाऊंगी। जब प्राइस यहाँ पे आई दोनों जगह तो ये था। अब माय फ्रेंड्स, मैं एक चीज़ और आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ। मैंने एक आरएसआई का एडवांस किया था, RSI part two advance video किया है, आप देखिएगा और कैसे यूज़ करते हैं उसको अब मैं दिखाती हूँ। वहाँ भी बताया था, यहाँ भी बताती हूँ। देखिए प्राइस भी same multi year support, RSI भी सेम मल्टी ईयर सपोर्ट है 30 के नीचे, लेकिन फिर भी सपोर्ट पे है, उसके नीचे नहीं गई है। ओके, तो लेकिन ट्रेड मैं कब लूंगी? जब वो 30 के ऊपर आएगा। 30 के ऊपर आया, राइट। अब यहाँ पे मैं कहीं भी ट्रेड लेती हूँ, जब भी ओपन लो मिलता है तब ट्रेड लेती हूँ, या यहाँ पे कहीं ओपन लो मिलता है तब ट्रेड लेती हूँ। 86 है तो 85 जो है open and low near by है, ये ले लिया। पहली बात ये लेना इजी नहीं है, और दूसरी बात अगर ले लिया तो अब इसे मैं कैसे ट्रेड करूँगी, राइट। तो मेरा पहला टारगेट यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ। यहाँ आते ही क्या ये इतना बड़ा multiyear breakout नहीं दे रहा है 2007 से 2023?
मतलब 16 साल का breakout. और आगे मुझे बताने की ज़रूरत है, सितंबर 2023 में breakout दिया था। आज जब मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ अप्रैल 2024 है। क्या ऐसा रिटर्न कोई देगा? इतना गजब, ऑलमोस्ट हंड्रेड, 125%।
सभी लोगों के रिक्वेस्ट के बाद ज्योति मैम फाइनली रेडी है to conduct a mentorship program for all the candidates who been watching and learning from her videos. ये मेंटरशिप प्रोग्राम में हम प्रॉफिट मेकिंग trading सेटअप्स के बारे में डिस्कस करेंगे और उन्हें साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करेंगे। ये एक बहुत ही डिटेल प्रोग्राम है, इसलिए आप इसके बारे में और जानने के लिए दिए गए लिंक पे जा सकते हैं और जान सकते हैं कि हम क्या-क्या चीज़ कवर करेंगे। So hurry up guys before someone else grabs your seat.
लेकिन इसमें आपको अब या यहाँ पर भी ये जब 86 या 8700 कहीं भी आपने लिया होगा और यहाँ से 422 से 300 आया, किसी में भी एक बहुत हार्डकोर इन्वेस्टर होगा वही ये चीज़ बर्दाश्त कर सकता है। हम जैसे ट्रेडर्स तो नहीं बर्दाश्त कर सकते कि 400 की चीज़ 300 हो जाए और हम चुपचाप बैठे हैं, उसके बाद ये गिरते गिरते 200 के भी नीचे चली जाए। भैया पैनिक तो बनता है ना, लेकिन इसका हम फ़ायदा ले सकते हैं। कैसे? हम लोअर टाइम फ्रेम में जाके, जैसे वीकली में हम चले गए सब, तो कैसे? सबसे पहले मैं यहाँ पे जैसे वर्टिकल लाइन बनाती हूँ। ये वर्टिकल लाइन बनाने के पीछे कारण ये है कि मुझे डेट ढूँढने की मेहनत नहीं करनी है, राइट। ये लाइन जहाँ पे लोअर टाइम फ्रेम में मुझे दिखेगी, मैं ऐसे जा रही हूँ और देखिए यहाँ पे दिख गया, आराम से मुझे यहाँ पे दिख रहा है। ये लाइन तो मेरी बनी हुई नहीं थी पहले से, या चलिए वो लाइन डिलीट कर दिया, ये अपना बन गया। अब वीकली में जब ये 70 के नीचे आ जाता है प्राइस, तो क्या हम पार्ट प्रॉफिट्स बुक कर सकते हैं, राइट? वो पार्ट प्रॉफिट्स भी अगर हम बुक करते हैं तो समझो 350 के आसपास होता है। हाँ, तो फ्रेंड्स हम बिल्कुल सिंपल तरीके से काम करेंगे। यहाँ से मार्केट नीचे आया, आर एस आई 70 के नीचे आया। अब हम क्या करेंगे, मैं आर एस आई का ही सपोर्ट लूँगी in weekly time frame also, और यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन जो है यहाँ सपोर्ट पे एक ये बना दूंगी और एक इसके थोड़ा सा ऊपर एक और बना देंगे, राइट। ये यहाँ पे भी एक पॉइंट है तो ये दोनों बना देंगे। जब भी प्राइस इस रेंज में वापस आके ऊपर जाने लगेगा, जो हमने यहाँ पे बुक किया है उसका पोर्शन हम यहाँ पे कवर कर सकते हैं। Let us से मैंने 100 शेयर बुक किए, अब वो 100 शेयर मैंने 350 यानी 35,000 में बुक किए, वो अब मुझे ऑलमोस्ट 200 शेयर बन के मिल जाएंगे। 35,000, 200 नहीं, अगर मान लो आप थोड़ा और ऊपर भी लेते हो तो 150 बन जाएंगे। तो 50 शेयर्स तो एक्स्ट्रा फ्री के ही हो गए ना। अब हम आगे चलते हैं और देखिए ये ट्रेड कंटिन्यू चल रहा है। अब हम फिर से मंथली में आते हैं और मंथली में हमने ये एक breakout बनाया था, multiyear breakout. फिर वीकली में आते हैं और जैसे ही ये breakout हुआ हम फिर आगे। अब हम फिर से कुछ शेयर बेच के हमारा कैपिटल फ्री कर सकते हैं। और जो पिरामिडिंग करते हैं, because why I am saying this, क्या होता है बहुत से लोग पार्ट प्रॉफिट्स बुक कर सकते हैं। कुछ लोगों की थिंकिंग ऐसे होती है कि ये शेयर को तो मैंने 8500 में देखा था, फिर 200 में भी लेके मैंने फिर से 400 में बेच दिया, अब ये 400 450 में मुझसे नहीं लिया जाएगा, इसलिए मैं उनसे कहती हूँ पार्ट प्रॉफिट बुकिंग। और जिनमें ये है कि भाई इसको अब हम नया शेयर ट्रीट करते हैं और ये breakout आया है, हम नया breakout लेके इसमें चलेंगे, तो उनके लिए ये पिरामिडिंग हो जाएगा। अब मेरा सजेशन और एडवाइस तो यही है कि जब breakout आए तो मैं तो ट्रेड छोड़ू ना। क्यों? क्योंकि ये breakout अकेला नहीं आया है, आरएसआई के 70 के ऊपर आया है और मैं तो ये ट्रेड छोड़ू ना, ओपन लो के साथ में है ऑलमोस्ट, क्यों छोड़ू? तो पिरामिडिंग कर लो, फ्रेश बाय कर लो। और उतना ही नहीं, अगर मैं मंथली में देखूं तो यही breakout का जो लेवल है my friends, that is also about 70, right? कैसे आइडिया? आप सोचोगे मंथ पूरा होने के बाद पता चलेगा, यहाँ तो मंथ के एंड में ही 73 पे था ना, तो जैसे ही breakout दिया वीकली टाइम फ्रेम में लेके इसको 70 के ऊपर ले लिए, राइट? अब मैं यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर दूंगी क्योंकि अब ये multiyear breakout हो गया और एज अ ट्रेडर मुझे इसमें रेगुलर trades चाहिए तो मैं डेली टाइम फ्रेम पे आ जाऊं और यहाँ के सपोर्ट के साथ काम करूं। अब डेली में ऐसा लग रहा है ना कि हमें ऑलमोस्ट रेगुलरली इसमें trading का बेनिफिट मिल रहा है और इसको छोड़ना चाहिए, बिल्कुल नहीं। तो ऐसी सिचुएशन में हम सबसे पहले थोड़ा वेट करेंगे। ये आरएसआई ने यहाँ सपोर्ट लिया, फिर यहाँ सपोर्ट लिया, तो हम ये आरएसआई का सपोर्ट लेवल ड्रॉ करते हैं। तो देखिए मार्केट जब भी नीचे आसपास उसके आता है, यहाँ तक कि एक बड़ा फॉल आया तो भी यहीं के आसपास सपोर्ट लिया, ये बड़ा फॉल आया उसी के आसपास सपोर्ट लिया, यहाँ पर इसने तोड़ा है, राइट? तो ये जो है यहाँ पे तोड़ दिया, तो हो सकता है मैं मेजर पोर्शन प्रॉफिट बुक करूँ। दूसरा major reason profit complete book करने का है कि इवन ट्रेंड लाइन भी breakout हो गई। बट फ्रेंड्स, क्या है, मैं ये एक पॉइंट और ये कंटिन्यू एक और पॉइंट, ये पॉइंट्स भी बना सकती हूँ, इसके अंदर एक इंटरनल पॉइंट बना रही हूँ, राइट?
कहने को बहुत छोटा है ये वन और ये टू, इसके बाद जब भी आपको बनता है कितना पॉइंट्स है, चार टका, फोर परसेंट। ये जो फॉल है अगेन यहाँ तक पहुँच के, यहाँ से यहाँ तक पहुँचा, सपोर्ट लिया, again it is around eight to ten percent, right. तो ये जो है हम trending trades में trading कर सकते हैं। ये टॉपिक आप लोग को थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है बिकॉज मैं trending trades में हूँ, जिसमें मैं ओवरऑल technical analysis ले रही हूँ। It's a study of a complete technical analysis जो मुझे ये बताता है कि मुझे कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप ट्रेड्स को आगे लेना है। ऐसे ही कुछ और stocks भी मैं आपको दिखाती हूँ। आजकल ये स्टॉक काफ़ी फेमस हो रखा है जब मैं ये शूट कर रही हूँ, क्योंकि मूवमेंट इसमें बहुत आई है। तो मूवमेंट अगर मैं यहाँ पे देखूँ, ये डे ऑफ लिस्टिंग से लेके यहाँ तक और उसके बाद no halting straight away, right. ये ट्रेड मुझे यहाँ पे पकड़ में नहीं आया और ये यहाँ से घूम गया। मुझे चेक करना है और मुझे नहीं मालूम फ्रेंड्स, ऐसे ट्रेड्स में मेहनत लगती है, थोड़ा स्टडी भी करना पड़ता है। तो मैंने फिबोनाची भी सिखाया है एक वीडियो में, और ये 61.8 गोल्डन रेशियो यहाँ के बाद इसने ओपन और लो करीब पास पास बनाया है और फिर से घूम गया है। नाउ इसी को लेके हम वीकली में आते हैं। अगर हम देखें तो इस लेवल पे काफ़ी स्ट्रगल किया है, काफ़ी टाइम तक टिका है और आरएसआई भी 30 के ऊपर है वीकली में, एंड प्राइस इज साइडवेज। इस छोटे से मूव, दिखने में छोटा सा है लेकिन it is almost 50% of the move. अगर मैं इसे थोड़ा सा यहाँ ले जाऊँ तो बड़ा मूव दिखने लग जाएगा। तो इस मूव में हम ये ट्रेड लेकर और फिर multiyear breakout, अब बन गया ये trending ट्रेड। जब तक multiyear breakout नहीं मिले ना, मुझे trending ट्रेड करने में मज़ा नहीं आता है। उसके बाद जब भी ये 70 के नीचे, अब ये 70 के नीचे अभी यहाँ देखें तो हमें 10%, ये जो है यहाँ पर देखें तो थोड़ा बहुत तो भाई ट्रेड करने का मन होता है। तो चलिए इसे हम डेली में ले जाते हैं। डेली में क्या देख रहे हैं हम फ्रेंड्स, मैंने अभी तक जो सिखाया है ना उसका एक ये कॉम्बिनेशन है कंप्लीट टेक्निकल्स का, कि trending ट्रेड के अंदर हम कैसे कैसे प्रॉफिट्स बुक कर सकते हैं, पार्ट प्रॉफिट्स। मैं कभी भी फुल प्रॉफिट्स नहीं बुक करती unless and until monthly R S I thirty के नीचे हो या कंपनी में कोई बहुत ही नेगेटिव न्यूज़ हो। और ये नेगेटिव डाइवर्जेंस, ये सब मैंने सिखाया है सारे वीडियोस में, आप देख लीजिएगा। और ये गैप अप ओपन हाई नहीं, गैप अप ओपन हाई नहीं है। इस तरह से हमें ये ट्रेड मिला, ठीक है। अब इसका टारगेट वगैरह मुझे कुछ मालूम नहीं है, फिर भी चलो मैं एक ये मानती हूँ कि ये एक top था और प्राइस उसको क्रॉस करके गया, फिर उसी को रीटेस्ट कर लिया। The retest is one thing which I like. और वो जो रीटेस्ट होता है तो एक बार किया, दो बार किया। अब ऐसे जब दो बार कर चुका होता है ना, तो मैं क्या करती हूँ, फिर यहाँ पे एक डिमांड जोन बना लेते हैं हम। डिमांड जोन में क्या होता है कि हम ये जो कैंडल होगी उसकी हाई और लो से हम एक डिमांड जोन बना लेंगे कि प्राइस इसके बीच में होगा तो ये हमारे लिए एक डिमांड जोन हो जाएगी। ये टेस्ट किया है, ये लो और हाई, और ये रहा डिमांड जोन। ये बन गया हमारा डिमांड जोन। मैंने डिमांड और सप्लाई जोन पर भी video किया है। तो ये है कंप्लीट मिक्स पैकेज जो ट्रेड को ट्रेंडिंग मूव में ले जाता है। और फिर इसको हम एक सप्लाई जोन बना सकते हैं, क्योंकि जब भी यहाँ आता है सेलिंग आ जाती है, तो यहाँ पर भी हम एक सप्लाई जोन बना सकते हैं। ये देखिए, ये, ये बन गया सप्लाई जोन। अब फ्रेंड्स, जब डिमांड जोन में है और डिमांड जोन में क्या बनाया है, ओपन और लो सेम, और उसके साथ में आरएसआई भी almost positive divergence, price is making lower low, RSI is making higher low, right. 30 के ऊपर है, सपोर्ट दे रहा है। इसके बाद सप्लाई जोन में एंट्री, और फिर जो सप्लाई जोन को breakout किया है, कुछ देर कंसोलिडेट हुआ और दो दिन में ही ये पूरा भाग गया। तो जब ऐसे trending trades मिल जाते हैं फ्रेंड्स, तो निकलने की जल्दी किस बात की है। फिर बाद में वही अफसोस होता है ना, अरे मेरे पास भी ये शेयर था, मैंने इसे डेढ़ सौ दो सौ रुपये में लिया था, फिर मैं तो दो सौ ढाई दो सौ सवा दो सौ या तीन सौ में निकल गया, उसके बाद तो वो रुका ही नहीं, दो हज़ार हो गया, तीन हज़ार हो गया, पाँच हज़ार हो गया, ने वापस लिया, नहीं नहीं मेरी तो हिम्मत ही नहीं हुई वापस लेने की। ये एक कॉमन रिप्लाई है। और ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि हम फटाफट प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, हम हायर टाइम फ्रेम नहीं देखते हैं, और लोअर टाइम फ्रेम में जब पैनिक आता है हम फटाफट बुक कर लेते हैं। वो टाइम पे हम ना सपोर्ट देखते हैं ना हायर टाइम फ्रेम देखते हैं, कुछ नहीं, फटाफट प्रॉफिट बुक किया, आगे निकल गए। तो इस चीज़ को समझिए, पार्ट प्रॉफिट्स बुक कीजिए, स्टॉप लॉस हिट मतलब hit, trailing stop loss use कीजिए। अब देखिए जो मैंने लिया था ये सपोर्ट जोन बनाया, इसके नीचे का मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, जो स्टॉप लॉस जो मैंने था वो यहाँ पे डाल दिया अभी, राइट। अब यहाँ से जो निकला है, अरे भाई गजब, राइट। आपका तो दूसरा सवाल ये होगा कि भाई ये तो हो चुका, अब, अब क्या करें। तो आज जैसे मैं एक स्टडी कर रही थी, I am not yet very much confirmed, but study में आया है एक स्टॉक जो कि मंथली टाइम फ्रेम में सपोर्ट पर आने की तैयारी कर रहा है। बिकॉज ये जो लेवल होता है ना, इसको ब्रेक किया, इसको टेस्ट किया और वापस इसी को ये बना दिया, राइट। तो इसमें मंथली में भी हम इसे जब ये वापस इसको कर रहा है तो इस कैंडल को हम हाई और लो लेके एक डिमांड जोन बना देते हैं। इसके हाई को थोड़ा मॉडिफाई कर देते हैं, राइट। अब ये जो हमने डिमांड जोन बनाई है, ये वाला कैंडल है, ये वाला कैंडल है, तो ये जो हमने डिमांड जोन बनाई है किस कारण से बनाई है, यहाँ से रेजिस्टेंस था, वापस वहीं पे सपोर्ट लिया, तो उसी सपोर्ट का हम डिमांड जोन बना देते हैं और वापस आया, फिर से वहीं सपोर्ट लिया। अब के बार इसने मंथ का ओपन और लो पास में है, 11% चला है और अभी तक ऊपर है। इसको वीकली टाइम फ्रेम में देखते हैं तो वीकली टाइम फ्रेम में मुझे क्या दिख रहा है, वीकली टाइम फ्रेम में मुझे पॉजिटिव डाइवर्जेंस दिख रहा है ना, यस। तो एक स्टॉक जैसे आया तो मैंने कहा कि चलिए आपके साथ शेयर कर देते हैं। पहले मैं बैक का बताऊं और फिर एक आगे आने वाला स्टॉक है उसके बारे में बताऊं। उसके बाद इसे अब हम डेली पे देखते हैं तो डेली में भी ऑलमोस्ट सब कुछ सेम है। इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर देते हैं और can you see the divergence properly, yes. Continue यहाँ पे भी यही एक सपोर्ट लेवल बन रहा है और ये सप्लाई लेवल या रेजिस्टेंस लेवल। अब इसको अगर ब्रेक करके ऊपर चला जाता है तो again this can be a trending stock, can be a trending stock. आज जब मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ तो ये चीज़ मेरे सामने है monthly, weekly, daily time frame को यूज़ करके।
सभी लोगों के रिक्वेस्ट के बाद ज्योति मैम फाइनली रेडी है to conduct a mentorship program for all the candidates who been watching and learning from her videos. ये मेंटरशिप प्रोग्राम में हम प्रॉफिट मेकिंग trading सेटअप्स के बारे में डिस्कस करेंगे और उन्हें साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करेंगे। ये एक बहुत ही डिटेल प्रोग्राम है, इसलिए आप इसके बारे में और जानने के लिए दिए गए लिंक पे जा सकते हैं और जान सकते हैं कि हम क्या-क्या चीज़ कवर करेंगे। So hurry up guys before someone else grabs your seat.
तो फ्रेंड्स ऐसा है कि हमने खाली आरएसआई देख लिया या एमएसीडी देख लिया या कैंडल स्टिक देख लिया, ये सब तो मैंने आपको सिखाया था। अभी सबको मिक्स करके एक सेटअप जैसा बनाना सिखाया, कैसे हम उसको स्टडी करते हैं, trending trades कैसे निकालते हैं कि ट्रेड कब तक चलेगा, चलने दो चलने दो। और जो मेरा स्टाइल है उस strategy में प्रॉफिट्स बुक करते जाओ। वापस जब नीचे करेक्ट करे, क्योंकि अल्टीमेटली हायर टाइम फ्रेम ने अभी तक नेगेटिव टर्न नहीं दिया है, तो मतलब लोअर टाइम फ्रेम्स जो होते हैं वो सपोर्ट पे बाय करने जैसे होते हैं, और वो सपोर्ट हम फिब रिट्रेसमेंट से यूज़ कर सकते हैं, आरएसआई के सपोर्ट से यूज़ कर सकते हैं, multiple bottom support zone, demand zone से यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से हम वहाँ पर वापस एक्यूमुलेट कर सकते हैं और फिर ऊपर चल सकते हैं। ऐसे करके हम क्वांटिटी भी इंक्रीज कर सकते हैं जो हमने बेचा है, और कंपनी बोनस दे या ना दे, अगर इस तरह से हम trading करेंगे तो क्या 2-3-4 साल में हम एक पे एक बोनस नहीं ले पाएंगे? कम से कम इतना तो कर ही पाएंगे। और प्लस शेयर का प्राइस जो वैल्यू हमें मिलेगी वो अलग। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स जो हैं वो पैसा कमाते हैं, बड़ा पैसा कमाते हैं, लेकिन बीच की अपॉर्चुनिटीज़ थोड़ी सी मिस हो जाती है, but they have that holding capacity. और हम जैसे traders हैं वो क्या करते हैं, trading करते हैं, छोड़ देते हैं, फिर उस स्क्रिप्ट को देखते ही नहीं है, बाद में अचानक से नजर जाती है, अरे इसका तो मैंने 900 में लिया था, ये तो 5000 हो गया, ये वो बस। तो इस तरह से अगर हम गिन के 10, 15, 20 अच्छे trending trades ढूंढ लें और उनके पीछे लगे रहें, तो क्या ज़रूरी है हमें सारे शेयर्स पे काम करना? सोचिएगा और बताइएगा। एंड फ्रेंड्स, आई होप आपको ये सेटअप में भी मज़ा आया होगा। आपकी जो भी क्वेरी है नीचे कमेंट बॉक्स में डालिए। आपके व्यूज़, आपके लाइक्स ही मुझे बताएंगे, आपके कमेंट्स ही मुझे बताएंगे आपकी क्वेरी। और आजकल हम लोग ऐसा भी कर रहे हैं कि हम ये सारे क्वेरीज जो है वो निकाल रहे हैं और उनको वहाँ पर जवाब देने के बदले हम उस पर video बना रहे हैं, जिससे क्या है कि वो क्वेरी आपकी ही नहीं और भी किसी की हो तो सॉल्व हो सकती है। तो आपकी जो भी क्वेरी है पोस्ट कीजिए, पोस्ट करने में बिल्कुल मत झिझकिए। एंड, uh, व्यूज़ और लाइक्स, कमेंट्स ही मुझे बताएंगे कि मुझे इसको और डीप और एडवांस बनाना है या नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.